हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं You Like Electronics. और दोस्तों यहाँ पे जो आप एक Class D का ऑडियो Amplifier देख सकते हैं, ये हमारा 2.1 ऑडियो Amplifier बोर्ड है। अगर आप इस बोर्ड को लेना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको खरीद सकते हैं। इससे पहले मेरे चैनल पे एक और 2.1 Class D का Amplifier का मैंने रिव्यू किया था, जो कि कुछ इस प्रकार का है। अगर इसका वीडियो आपने नहीं देखा तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। ये भी हमारा 2.1 का ऑडियो बोर्ड है और ये भी हमारा 2. का ऑडियो बोर्ड है, लेकिन इसमें काफ़ी चेंजेस किए गए हैं। आप यहाँ पे बोर्ड को देखकर खुद से अंदाज़ा आप लगा सकते हो कि इस दोनों बोर्ड में हमारा कितना का अंतर है। तो आइए हम इस बोर्ड को साइड में रखते हैं और इस बोर्ड के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको ये बता दूं, ये जो हमारा 2.1 होम थिएटर बोर्ड है तो इसका जो आप मॉडल नंबर आप यहाँ पे देख सकते हो IOT 255, ठीक है, ये इसका मॉडल नंबर है। और इससे पहले जो ये इनक्वेशन का ये बोर्ड है, इसका लोगो जो है कुछ इस प्रकार का आता था। ये भी इनक्वेशन का ये हमारा 100 वाट का Amplifier बोर्ड है और ये भी इनक्वेशन का ये हमारा Class D का 2.1 ऑडियो बोर्ड है। और इसमें जो हमारा आईसी यूज किया गया दोस्तों, ओरिजिनल हमारा TPA इकतीस सोलह दो आईसी यूज किया गया है। तो ये हमारा 2.1 है, तो एक आईसी से दो चैनल यूज किया गया है जो कि लेफ्ट और राइट है। दोनों चैनल से हमारा 50 वाट प्लस 50 वाट आउटपुट करेगा। आप इस पे जो है 4 ओम और 8 ओम दोनों लोड दे सकते हैं। और एक हमारा जो आईसी बचता है वो जो Subwoofer को चलाने के लिए उसको ब्रिज करके 100 वाट का 4 ओम से लेके 8 ओम तक का आप Subwoofer यूज कर सकते हो। 4 ओम का आप यूज करेंगे तो वहाँ पे आपको क्या है कि वाटेज ज़्यादा मिलेगा, अगर 8 ओम का यूज करते हो वाट वहाँ पे आपको कम मिलेगा, बस यही फ़र्क है। बाकी आप दोनों इम्पिडेंस का स्पीकर हो या Subwoofer हो आप लगा सकते हो। अगर हम यहाँ पे पावर सप्लाई की बात करें तो आप इसमें जो है प्योर डीसी इसमें जो है 12 वोल्ट से लेकर 24 वोल्ट तक दे सकते हो। तो यहाँ पे इस बोर्ड में हम देखें तो इस बोर्ड पे आपको जो है 3 पोटेंशियोमीटर मिल जाता है। और इसके बैक साइड में अगर हम देखें तो यहाँ पे हाई, मेन वॉल्यूम और सब वॉल्यूम, मतलब यहाँ पे जो हाई का जो पोटेंशियोमीटर है ये हमारा जो सैटेलाइट है उसमें ट्रेबल को बढ़ाने के लिए यहाँ पे हाई फ्रीक्वेंसी का यहाँ पे पोटेंशियोमीटर लगाया गया है। और ये हमारा मेन वॉल्यूम है, ठीक है, ये मेन वॉल्यूम है जो कि हमारा सैटेलाइट को कंट्रोल करेगा। और ये हमारा Subwoofer का ये वॉल्यूम कंट्रोलर है, जो हम इसमें Subwoofer लगाएंगे वहाँ पे ये इसको कंट्रोल करेगा। और जस्ट इसके बगल में आप यहाँ पे देख सकते हो कि ब्लूटूथ इनबिल्ड है, जो कि इसका वर्जन जो है यहाँ पे 4.0 है, लेकिन ये हो सकता है कि प्रिंटिंग में मिसिंग हो, लेकिन ये 5.0 है। और यहाँ पे एक माइक्रो स्विच दिया गया है जिसको आप पुश करके यहाँ पे मोड को चेंज कर सकते हो। जैसे यहाँ पे अगर ब्लूटूथ इसमें मोड है तो आप यहाँ से ऑडियो इनपुट का सिग्नल देके आप इसमें ऑडियो इनपुट चला सकते हो। लेकिन यहाँ पे क्या है कि मोड चेंज करने के लिए इस पुश बटन को आपको यहाँ पे प्रेस करना होगा तो आपका मोड चेंज होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसमें ऑप एम्प आईसी का जो है यूज किया गया है। और आईसी का जो नंबर है दोस्तों पैंतालीस अंठावन है। और ये जो ऑप एम्प आईसी पैंतालीस अंठावन होता है काफ़ी अच्छा होता है।
यहाँ पे देख सकते हैं इसमें जो है ओरिजिनल टी पी ए इकतीस सोलह दो आई सी यूज किया गया है। एक को हमारा ब्रिज है और एक हमारा नॉर्मल लेफ्ट राइट चैनल है जो कि सैटेलाइट के लिए और ब्रिज वाला हमारा Subwoofer के लिए। तो आइए हम यहाँ पे फिर से हीटसिंक को लगा लेते हैं। और यहाँ पे जो है हीटसिंक लगाते समय दोस्तों इसमें आप हीटसिंक कंपाउंड का जरूर यूज करें। तो यहाँ पर मैंने हीटसिंक को लगा लिया है और उसके बाद यहाँ पे आप छः पीस इंडक्टर देख सकते हो। ये हमारा जो है ऑडियो आउटपुट के सेक्शन में लगा हुआ है। चार जो हमारा सैटेलाइट स्पीकर के लिए जो कि लेफ्ट और राइट के लिए है, और ये दो इंडक्टर जो हमारा है Subwoofer के लिए। और उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कुछ कनेक्टर मिल जाते हैं और इस कनेक्टर के बैक साइड में अगर हम देखें तो यहाँ पे देखिए फ्रंट राइट और फ्रंट लेफ्ट, ये दोनों हमारा सैटेलाइट स्पीकर के लिए, जिसपे आप 50 वाट प्लस 50 वाट का स्पीकर कनेक्ट कर सकते हो। और उसका जो इम्पिडेंस होगा 4 ओम से लेके आप 8 ओम तक आप चला सकते हो। और यहाँ पे जो Subwoofer है इस पे आप 100 वाट का 4 ओम से लेके 8 ओम तक का आप Subwoofer इस पे यूज कर सकते हो। और आप लोग ये बार बार कमेंट करते रहते हैं कि इसमें कितना इंच का Subwoofer हो या स्पीकर कितना इंच का चला सकते हैं। स्पीकर का इंच से कोई मतलब नहीं है, बस आपको ये देखना है कि स्पीकर का वाट क्या है और ओम क्या है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे लास्ट में देख सकते हैं ये पावर है, तो पावर का ये माइनस है और ये प्लस है। तो ये पावर के सेक्शन में आप यहाँ पे देख सकते हैं दो डायोड लगाया गया है, जो कि आपको यहाँ पे क्या है कि अगर उल्टा सप्लाई अगर इसमें चला जाता है तो ये आपका जो है ख़राब नहीं होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि कुछ इस प्रकार से साउंड को फिल्टर करने के लिए यहाँ पे जो है पीएफ और रेजिस्टेंस के थ्रू यहाँ पे यूज किया गया है, ठीक है। ये देख सकते हैं यहाँ पे किया गया और यहाँ पे भी किया गया, मतलब ये सभी आउटपुट सेक्शन के पिन पे हमारा ये यूज किया गया है। तो दोस्तों अब मैं यहाँ पे स्पीकर और Subwoofer का कनेक्शन कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इस Amplifier बोर्ड पे मैंने यहाँ पे लेफ्ट और राइट चैनल का ये दो स्पीकर मैंने कनेक्ट कर रखा है और यहाँ पे मैंने Subwoofer का कनेक्शन किया है। उसके बाद यहाँ पे मैं जो पावर सप्लाई यूज करने वाला हूँ, मैं इस SMPS का यूज करने वाला हूँ, जो कि ये हमारा 24 वोल्ट और 6 एम्पियर से 8 एम्पियर तक ये हमारा आउटपुट करता है। अगर आप इस बोर्ड को लेना चाहते हैं तो इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से खरीद सकते हो। तो यहाँ पे आप इस बोर्ड में देखेंगे कि जो इस साइड ये कनेक्टर लगा हुआ है ये हमारा 220 वोल्ट एसी के लिए है और यहाँ पे जो आप कनेक्टर देख सकते हैं जिधर लिखा हुआ है माइनस और प्लस, यहाँ से हमारा डीसी आउटपुट करता है, ठीक है। तो अगर आपके पास जो ये बोर्ड नहीं है और ये इसको चलाना चाहते हैं तो इसमें आपको प्योर डीसी देना है, ऐसा नहीं कि ट्रांसफार्मर का दो वायर लिया और इसमें डाल दिया, ये कनेक्शन जो इसका गलत है। तो आपको जो इसमें सप्लाई देना है प्योर डीसी देना है, 12 वोल्ट से लेकर 24 वोल्ट तक। अगर एम्पियर की बात करें तो आप जो है इसमें छः से आठ एम्पियर तक आप इसको चलाते हो तो अच्छा साउंड आपको प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो आइए हम यहाँ पे जो इसका यूज कर लेते हैं। यहाँ पे ये पावर सप्लाई का भी कनेक्शन हो चुका है और यहाँ पे आप पावर सप्लाई का जो कनेक्शन करते हैं वहाँ पे आप हमेशा ध्यान रखें कि आपका जो माइनस और प्लस है बिल्कुल इसका सही हो। वैसे भी उल्टा लग जाता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन आप यहाँ पे ध्यान रखें कि माइनस प्लस हमारा सही है या गलत है। तो इसका कनेक्शन हो चुका है। तो आइए अब हम इसको जो है चेक करते हैं। और जब आप इस बोर्ड को परचेस करते हो तो उसके साथ जो है आपको पोटेंशियोमीटर के लिए यहाँ पे जो है कुछ नॉब मिल जाते हैं। तो मैं यहाँ पे इसको पूरा यहाँ पे जीरो करके और ये जो हमारा व्हाइट वाला पॉइंट है इसको कुछ इस प्रकार से लगा लेंगे। तो दोस्तों मैंने इसमें पावर सप्लाई दे दिया है और इस Amplifier में यहाँ पे एक छोटा सा एलईडी लगा हुआ है जिससे पता चलता है कि इसमें हमारा पावर सप्लाई आ गया है। तो यहाँ पे मैं अभी वॉल्यूम को बढ़ाता हूँ और देखिए यहाँ पे जो है ये मेन हमारा वॉल्यूम है।
Line in.
यहाँ पे जो है माइक्रो स्विच को पुश करने से ये मोड हमारा चेंज होता है। ये हमारा ब्लूटूथ मोड है,
Line in.
ये हमारा ऑडियो इनपुट के लिए यहाँ पे ये आ रहा है, ठीक है। तो आइए हम इसमें थोड़ा ब्लूटूथ से बजाते हैं, उसके बाद हम इसको ऑक्स से टेस्ट करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों आप एक बात ध्यान रखें कि जब आप पावर सप्लाई को यहाँ पे यूज करते हो तो यहाँ पे एसी करंट होता है, तो आप यहाँ पे जो है टच ना हो, इस प्रकार से आप जो है सेफ्टी का ध्यान रखें। ये जो हमारा Amplifier बोर्ड है दोस्तों मेरे मोबाइल से जो है कनेक्ट हो चुका है। ये हमारा Subwoofer का है। तो इसमें जो हाई फ्रीक्वेंसी है दोस्तों काफ़ी अच्छा लगा मुझे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रेबल जो है जिसको हाई फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, ये ट्रेबल जो है ये आपको ट्रेबल का जो इफेक्ट है दोस्तों आपको सिर्फ सैटेलाइट के स्पीकर में ही देखने को मिलेगा। Subwoofer से इससे कोई लेना देना नहीं है। Subwoofer के लिए यहाँ पे कंट्रोल दिया गया है।
Line in.
दोस्तों, यहाँ पे मैंने आपको ब्लूटूथ से चेक करके दिखा दिया है और इसका जो साउंड क्वालिटी दोस्तों काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे जो इसका बेस इतना है दोस्तों कि यहाँ पे लगा कि Subwoofer का जो स्पाइडर यही निकल कर बाहर आ जाएगा। Subwoofer का जो बेस क्वालिटी दोस्तों यहाँ पे काफ़ी अच्छा है। तो आइए हम यहाँ पे ऑक्स केबल के थ्रू इसमें जो है सॉन्ग प्ले करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑडियो इनपुट दे दिया है और यहाँ पे साउंड को बढ़ाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा 2.1 Amplifier बोर्ड जो है हमारा काफ़ी अच्छा से काम कर रहा है और ये काफ़ी अच्छा ये साउंड प्रोवाइड कर पा रहा है। मैंने साउंड को बढ़ाते गया लेकिन इसमें जो है क्लिपिंग का कोई दिक्कत नहीं आया और उसका मेन रीजन है दोस्तों इसका पावर सप्लाई, क्योंकि पावर सप्लाई इसके रिक्वायरमेंट से हमारा इसमें बिल्कुल अच्छे से दिया गया है। इस वजह से हमारा जो है फुल साउंड करने पे भी जो है ये हमारा किसी भी प्रकार का क्लिपिंग का प्रॉब्लम इसमें देखने को नहीं मिलता है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप इस 2.1 होम थिएटर बोर्ड का कंप्लीट वायरिंग कर सकते हो और इस बोर्ड को अगर आप लेना चाहते हैं तो इस दोनों बोर्ड का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको खरीद सकते हैं। ये आपको जो है इनकॉसन के वेबसाइट पे ही देखने को मिलेगा। अगर फ्लिपकार्ट या अमेजन पे लिंक मिलता है तो इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।